बश्कार दोस्तों सौगत आपको मारी यूटूब चैनल टूरिजम स्टडी में दोस्तों आज की निवागत निया आपसे दोस्तों बेसिकलिए मारी सेक्रिंड वीडियो है क्लास 10 के लिए दोस्तों आप लोगो बता दू यहां पर मैं एक सिरीज की स्टाटिक गराओ जिसका नाम है वैदिक ग्यां सिरीज इस सिरीज के अंदर हम लोग जो है क्लास 6 रुपास साभी बच्चों के आप और सब्सक्राइब करते हैं अब लोग जो चाचा मुमा फूफा बूवा जिसके पास भी चोटे बड़े भाई बैनों जो चटी से बारवी तक के बीच के लिए उनको आप लोग यह वीडियो शेयर कर सकते हैं दोस्तों बता दू यहाँ पर हमने पिछली वीडियो में क्या देखा था हमने पिछली वीडियो में जाना था कि जो एक युकली डिविजन लेमा है उसको अच्छे सा हमने यहाँ पर श्टी कर ली थी ठीक है ठीक है दोस्तों आपको बता दिया था मैंने युगले डिविजन लेमा आप क्या होता है कैसे होता है और आपको मैंने इतना बढ़िया तरीके समझाया था दोस्तों अगर आपने वो वीडियो नहीं देखी तो उसको जाके देख सके तो प्लेश में बननी पड़ी है लेक्शर वन था वो दोस्तों यह लेक्शर टू है आप लोक highest लेक्शर तू में आपको जो मैं आगे का शोटा होगा आपका हमेशा हो ठीक है है तो यह आपको कशोटा हो जो बनोसिकर एक बमीशा आप के अ 박 Πी सीm गोल बनाके आप लोग को यहां पर बहुत इजीली समझाओ ठीक है तो इस्टार्ट करते हैं आपको बता दूँ यहां पर जो है मैंने एपले एसका डूपल ले लेता हूं यहां पर दे सकते हो यहां पर चपपन और साथ यह रखा दो आपको डिजिट दिये थे चपपन आप फैर यहां पर दिघृत करना तो सकते हैं इसके बाद यहां पर यहां पर डिवायड करा तो इसके बाद यहांप़ यहां पर आकड़ाक अक्एल सुल आपको पर रिक है कि हम डिरेक्ट अपने एक्सराइस पे नहीं आजाएंगे एक्सराइस घुग लया आकश हूई कर से gekे एक दम बेकार है दोस्तो एक्साइज कदम कराना है आपका मोटीव निया है यहां पर मारे कंसेप्ट करना आपका मोटीव है दोस्तो आप हम लोग एक अलगी कोशन करेंगे जिसको आप लोग बाद में पढ़ोगी तो देखें आपको बता दू वह कोशन आपकी NCID में तो है लेकिन आप लोगों में यहां पर इसलिए करार कूँकि वह कॉंसेप्ट ही अलग है उस कॉंसेप्ट को अगर आप लोग समझ गे तो आप लोग उससे रिलेटर जितने भी कोशन आएगे वे दोस्तों गैरेंटी दे रहा हूँ आप लोग उसको गैरेंटी से पूरा कर आप लोग यहां पर कोशन पढ़ने के बाद ऐसा लग रहा होगा भाई तुने तो यार इतना हाड कोशन उठा लिया है अब यार हमारा तो बेडा गर गो गया मैं बता दूस्तों आपको बिल्कुल भी आपर टेंशन नहीं लेनी यह आपका बहुत ही इजी कोशन है आपको यहां पर हाड कोशन तो है लेकिन मैं आपको ऐसे तरीके समझाऊंगा दोस्तों कि आपको यहां पर बेस्ट क्वालिटी वीडियो प्रोवाइड करी जाए कि यहां पर कोई फालत हूँ आपको ऐसे नॉमनली कॉंसेप्ट नहीं समझाए अगर नहीं आपको बड़े- प्रोफेसर तरह बुढ़े-बुढ़े जो फर्फेसर होता है वो आपको जैसे लेक्षर देखे चले जाते है वह भी लेक्षर नहीं दोस्तों आपके लिए श्टुएंट ली फ्रेंडली आपको यहां पर लेक्षर प्रोवाइड करूँए ठीक है यहां पर आपको यहां 6 Q plus 3 6 Q plus 5 यह आपसे पूछ रहा है कि क्या यह odd integer है दोस्तों आप लोगो बता दूँ यहाँ पर यह आपसे पूछ रहा है कि हम यह क्या odd integer हो सकता है दोस्तों इसको अभी हम अच्छे से पूरूफ करेंगे पहले हम यहाँ पर देख रहेते हैं हम पहले assume करेंगे let us assume the positive real number as a आ एक र्र यहाँ पर यह होता है आपका a next ask शे प्रीडी प्लास इसको हमने avete पर ले लियो है यहाँ पर उसको बीऀ ले सकते हो जो अनुए आपके остав हमने हां जो हमने पर हमें यहाँ बीक्यू तो हमारा A, जिसका यहां पर A है, ठीक है दोस्तो, and we express in the form of 6Q plus R, 6Q plus R, और इसके यहां पर A के equal to में कहा 6Q plus R, where 0 से बढ़ा होना चाहिए, R जो आपका 0 से बढ़ा हो सकता है, और 0 के equal भी हो सकता है, और आपका यहां पर 6 है, क्योंकि 6 के बढ़ा आपको कुछ भी नहीं, क्योंकि यहां पर आपको B नहीं होना चाहिए, अब आपको आपको में कॉंसर्ट से आपको समझाने जारों, इसको लिखा रहा हो, इस वीडियो को लाइक कर देना, क्योंकि अभी आप लोग यहां पर कुछ भी नहीं समझाया हो, लेकिन अब जो आपको बताने जारों ना, उससे आप लोग यहां पर पानी से समझाया होगे, ठीके, चलते है नेक्स्ट पेज की तरफ, दोस्तों हम आ गए, अपने नेक्स्ट पेज की तरफ, देए जसको भी मिल्कुल मत लीगे, कई आपको बता角र, देखें दोस्तों कभी भी आप लोग यहां पर कुछ भी दिया जा जैए, जैसे कि आप लोग यहां पर कुछ भी दिया जा रहा है, इस बात को आप लोग यहां पे ध्यान रखो इसी के concept पर जैसे कि अगर आपका A है यहां पे तो A plus 1 होगा A plus 2 होगा इसका अगला number और उसके अगला number A plus 3 होगा ऐसे चलते चलते A plus 4 आएगा A plus 5 आएगा इसी के base पर हमने यहां पे लिया है जैसे कि आप लोग को यहां पे A हमने ले लिया है 6Q यहां पे 6Q दे नहीं रखा था लेकिन मैं आपको समझाने के लिए ले रहा हूँ यहां पे आप सोचों यहां पे 6Q था ठीक है 6Q आपके यहां पे ले लिया है मैंने एक number फिर हमने A plus 1 कर रहा है तो यहां पे 6Q plus 1 जो की वहां पे हमें दे रखा था ठीक है चालों खुश्च करें तो आप इसको डिवाइड करेंगे तो आपका 3Q ठीक है जब यह हमारा जो है 2 से डिवाइड हो गया उसी सामें यह फिक्स हो जाता है कि आपका जो 6Q है वह आपका तो आपको बता दो यहां पे एवन और ओड का मतलब क्या होता है तो यहां पर आपका नंबर निकल क्या है वह आया आपका यह आपकर यहां पे यहां पर याप दोस्ट आपर बता दो 6q plus 1 आपका ओड है क्योंकि यहाँ पर 2 से डिवाइड नहीं होगा आप लोग कहेंगे यह तो हो जा रहा है 2, 3, 6 आ जाएगा लेकिन दोस्तो 2 की टेबल में 1 आता है नहीं आता है तो इसलिए यह डिवाइड नहीं हो रहा है नहीं common आ रहा है इसमें 2 तो दोस्तो इसलिए यह हमारा ओड है ठीक है तो इससे एक बात तो प्रूफ होगी कि आपका जो 6q plus 1 दे रहा था तो दोस्तो आप यह वीडियो प्रूफ कर लोगा तो अपनी मैध की बुकु जो खोल सकते हैं आपको एक कोशन मिल याग एक साइज 1.1 का ही कोशन है यहाँ यहाँ पर आप लोग देख सकते हों कि आपको यहाँ पर 6q plus 1 दे रखा है वो आपका ओड होगा क्यों कि यहाँ पर 2 common नहीं आ रहा है ठीक है तो एक बात तो आपकी यहाँ पर प्रूफ होगे फर्स्ट आपका प्रूफ हो गया अब आपको दूसरा यहाँ पर क्या दे 2 को देखा 6q plus 2 हमने लिया तो यहाँ पर फिर से 2 common आ गया क्योंकि यहाँ पर 2 3 जाए 6 और 2 1 जा 2 तो यह हमारे even होगे तो हमने इसको यहाँ पर कट कर जाए यह odd होगा ठीक है दोस्तों यह आपको यहाँ पर even होगा ठीक है क्योंकि यह 2 से डिवे जो है common आ रहा है अब आते हैं आपने जो हमारे फिफ्ट है दोस्तों आप लोगो बता दू यहाँ पर आपको जो 6 है 6q plus i जो कि आपको प्रूफ करना था जो कि आपको पूछा क्या यह odd है दोस्तों आप लोगो बता दू यह बिल्कुल यह odd है क्योंकि यहाँ पर 2,3 जा 6 तो आजगा लेकिन 2 की टेबल में 5 बिल्कुल नहीं आएगा तो यह आपका odd होगा दोस्तों हमने यहाँ पर प्रूफ करना था कि आप लोगो जो यह नमर दिगे है 6q plus 1, 6q plus 3, 6q plus 5 क्या यह हमारे odd integer है तो आपको यहाँ पर प्रूफ करके दिखाना था यो कि हमने ऐसे प्रूफ कर दिया आप लोगो यहाँ पर पेपर में 6q, 6q plus 2 और 6q plus 4 बिल्कुल भी मत लिगना दोस्तों आपको बता दू यह सिर्फ आपको यहाँ पर समझाने के लिए दिया गया आप भी आपके numbers होते हैं जैसे कि आपको यहाँ पर 6q plus 1 दे रखा था तो 6q plus 1 के पहले क्या होगा 6q, क्योंकि 6q के बाद ही आएगा 6q plus 1, 6q plus 2 उसके बाद आएगा फिर a plus 3 आएगा फिर यहाँ से आपको बताया था मैंने उपर यहाँ पर a plus 1, a, a होगा फिर a plus 1, a plus 2, a plus 3, ऐ आइसे करके हमारे number चलते रहते हैं दोस्तों आप लोग को वही सुरीश से मैंने आपके समझा दे हैं ठीक है दोस्तों अगर आपको समझा है तो दोस्तों इस वीडियो का भी तक like नहीं के तो like कर देना ठीक है we conclude that all positive odd integer are of the form of 6q plus 1, 6q plus 3, 6q plus 5 यहाँ पर हमने यह पर प्रूफ कर दिया कि आप लोग का जो यहाँ पर odd integer है वो आपका 6q plus 1, 6q plus 3, 6q plus 5 आपका जितने भी यहाँ पर odd integer पाए जाएंगे वो आपकी इनके form में होंगे यह बात यहाँ पर प्रूफ हो गई है ठीक है दोस्तो आपको यहाँ पर एक और काम करना है दोस्तो प्लीज यहाँ पर लिखाया झाल समया कर लोगों precise प्लीज इस वीडियो को अभी पॉस करो और इसी कोशन को एक बार करो प्र यहाँ पर दूबारा पने आपको और यहां पर अपर दिक करो और प्र यहाँ पर निकालने के- यह नहीं होता क्योंकि यह बहुत ज़्यादा मेन कॉंसेप्ट था चलता अपने नेक्स्ट पेज की तरफ दोस्तो आप लोग बता दू यहाँ पे आपको मैंने जो आभी कोशिन कराया उसी से रिलेटीड आपका एक और यहाँ पे मैं कोशिन होमवक के लिए दे रहा हूं दो आपको मैंने 6Q plus 1 सिखाया था दोस्तों यहाँ पे मैंने बस डिजिट बदे 8Q plus 1 पूरा कोशन सेम है आप लोगो उसी कोशन करना कि आपको बताना कि क्या यह और इंटीजर है अगर आप लोग वहाँ पे कर पा रहे हो तो मेरे को आप पे अपने स्क्रिंश और या फोटो क आप एक सवाल यादा है कि दोस्तों आप लोग आप पर प्राइम फेक्टर के बारे में बताना भूल गया था ठीके दोस्तों प्राइम फेक्टर क्या होता इसको आप यहाँ पर जान लो यहाँ पर हमने एक जाए 16 नंबर लिया है 16 को इसके प्राइम फेक्टर निकालो नहीं आता है इस बात को यहां पे आप लोग एकदम consider कर लेना 1 को यहां पे include नहीं करा जाता है prime factor निकालते वक्त यहां पर आपको बता दो 16 is equal to 2 की power 4 बस आपको यह होगा हमारा prime factor 1 को include नहीं किया जाता है इस सीच को आप लोग अच्छे से ध्यान रखना ठीक है अब आते है हमारे main यहां पे जो आपका दूसरे question की तरफ दोस्तो आप लोगो बता दू आप लोग के मन में यहां पे query होगी what is the condition for any number to end with यहां पे digit 0 दोस्तो आप लोगो बता दू यह question भी आपका main है आप लोगो से पूछ सकता है कि आपको कोई ऐसा number बता हो जो की numbers and 0 से end होता हो दो आप लोगो को कि यह number 0 से ही Q end होता है यह number जो है 5, 2, 3, 3, 4, क्यों नहीं end होते है और और number यहां पे 0 क्यों नहीं आते है इसको यहां पे proof करके बताना प्लाएगो तो हम इसको proof करते हैं दोस्तो जब आपके 100 का प्राइम फेक्टर निकला होगी तो आप निकले का 2, 2, 2, 5, इंटू में 5, ठीक है तो इसके यहां पर 2 की पावर 2 और इंटू में 5 की पावर 2 आप लोग इसको यहां पर बस यह ले रहो ठीक है तो आपके common का भी लेते चलो कि आपका यहां पर यहां पर आपको चार से number दिख रहा है इसमें भी हम जब प्राइम फेक्टर निकालेंग इंटू में 2 इंटू में 5 इंटू में 5 इंटू में 5 यहां पर आप लोगको एक ची नोटिस करनेंगे यहां पर 2 और 5 यहां पर भी है चारे 600 का निकालेंगे कोई यहां पर 0 है तो इसके last पर हम यहां पर देख सकते हैं 2 इंटू में 5 इंटू में 13 13 यहां पर आप लेख सक यहाँ पर 5 होना ज़रूरी है उसका प्राइम फेक्टर जैसे आप लोगो कोई भी यहाँ पर नंबर निकालना है आपको प्रूफ करने के लिए बोले कि आप लोग यहाँ पर जिताओ कि अपने तरीकी समझाओ को आपको बुक के तरीकी से भी नहीं आपको पता चल गई कि आपको कोई भी जीरो नंबर आएगा उसमें आपका दो और पांच होना उसके प्राइम फेक्टर में एकदम लाजमिया बहुत जादा जरूरी है यहाँ पर आपको इंग्लिश में भी लिखा वही चीज है कि कोई भी नंबर अगर जीरो आना है तो उसको यहाँ पर टू एम इंटू में फाइफ एन तो एक होना चाहिए कोई भी नंबर आ सकते जो भी नंबर तो चलते आपने नेक्स्ट पेज की तरफ दोस्ता अपर एक और कोशन ना जिसे मैंने आपको यहाँ पर समझाने कोशिश करी है कि आपका कोई भी नंबर यहाँ होता है 0 से यहाँ पर आप देख सकतो 9N, 2, 21N और यहाँ पर 27N है यहाँ पर हमने आपको प्रूफ का निकल बताया कि 2 और 5 होना जरूरी है 21N आपको यहाँ पर दिया तो दोस्तों आप लोग इसको कैसे मंटी पर फेक्टर करोगे तो 3 इंटू में 7 आता है यहाँ पर आपको साथ साथ दिखे है कि 21 में कहीं भी 2 और 5 नहीं आ तो यह आपका 0 से एंड नहीं होगा और दोस्तों आप लोगो बता दू यहाँ पर हमने 9N को भी यहाँ पर लिया तो 9N का जब हमने प्राइम फेक्टर करें तो यहाँ पर 3 इंटू में 3 आ रहा है दोर आ में पर लोगो यहाँ पर 17 साथ था दो यहाँ पर लोगोगो नहीं पर दोगोगो यहाँ भी 2 ओियाि इंटू एपकाता व्याँ है